देश की राजधानी दिल्ली के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल एम्स में नर्स यूनियन ने अनिश्चित कालिन हर्ताल शुरू कर दी है और इसमें छटे केंद्रे वेतन आयोक के प्रस्तावों को मानने की मांग की गई है नर्स यूनियन का कहना है कि उनकी और कई मांगे है जिने सरकार और एम्स प्रशासन नहीं मान रहे है ऐसे में उनके पास हर्ताल पर जाने के अलावा कोई चारा नहीं बचा है एम्स में 5,000 नर्सिंग स्टाफ तैना थे और इनमें महिला और पुरुश नर्स दोनों शामिल है ऐसे में नर्स यूनियन के हर्ताल पर जाने से एम्स में भड़ती मरीजों की मुश्किले बढ़ने वाली है एम्स प्रशासा नहीं मान रहा है जो एम्स प्रशासा नहीं मान रहा है इसी वज़े से उन्होंने ये हर्ताल करने का फैसला किया है अनिश्चित कालिन हर्ताल के चलते अब वहाँ पर जो लोग एडमिट है उनके परिशानी बढ़ जाएगी जो जितने भी नर्सेज हैं एम्स की उनका जो बेसिक था चट्वे पे कमिशन के इसाफ से एक टेक्निकल एरर था यानि उन लोगों को जो पैसा मिलना था उससे कम पैसा दिया गया था तो हमारे बार बार निवेदन के बाद भी इसको नहीं माना गया तो हमने इस्ट्रैक की थी मतलब एक पीस्बूल प्रोटेस्ट किया था सत्यागरे उसमें इनकी समझ में आया गया था मंत्रा लेको और मंत्री जी को इन्होंने हमें लिख किया और उस पर काम हुआ लोग को फिक्सेशन हुए और लोग को फाइनिसली बेनिफिट देना शुरू किया लेकिन जैसे मांगता है सभी लोगों से कि मुझे ज्यादा पे दिये जाए क्योंकि यह रिशर्च इंस्टूट है तो नरसेज को रेस्पेक्ट नहीं चाहिए वक्त होगा एक ब्रेक का और ब्रेक के बाद देखे हमारे खास पेशकर्श फकीर आज़म